दोस्तों, क्या आप भी परेशान हैं अपने safed dag की समस्या को लेकर? तो दोस्तों, आज मैं एक नुस्खा लेकर आई हूँ आपकी इस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए। तो दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ जल्दी जल्दी से मेरे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि ये बिल्कुल फ्री है दोस्तों, आप फ्री में इस नुस्खे का लाभ उठा सकते हैं। तो दोस्तों, आपको इस नुस्खे को बनाने के लिए सबसे पहली चीज़ लेनी होगी नीम कोली के ट्यूब। जी हाँ दोस्तों, ये आपको किसी भी किराने स्टोर पर या फिर मेडिकल स्टोर से मिल सकते हैं। ये बहुत ही सस्ते होते हैं दोस्तों, एक रुपये में या दो रुपये में एक आता है ये ट्यूब। आपको सिर्फ एक या दो ही लेने हैं अपनी आवश्यकता अनुसार। तो दोस्तों, आप इसको ला सकते हैं किसी भी किराने स्टोर से, और जो भी और चीज़ें मैंने इसमें इस्तेमाल की हैं वो आपके घर में, आपके रसोई घर में मिल जाएंगी। तो दोस्तों, आपको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों, आपको सबसे पहली चीज़ जो लेनी है वो लेनी है हल्दी पाउडर। जी हाँ दोस्तों, आपको लेना है एक क्लीन बाउल, यानी कि एक कटोरी लेनी है आपको, उसमें लेना है हल्दी पाउडर। आधा चम्मच के करीब आप लेंगे हल्दी पाउडर। ये एंटीबायोटिक होता है दोस्तों, ये हमारी कई बीमारियों में फ़ायदा करता है, जैसे ये हमारे safed dag को भी हटाने में काम करती है। तो दोस्तों, ये आपके रसोई घर में बड़ी ही आसानी से मिल जाएगी। उसके बाद आपको लेना है एक नीम कोली का ट्यूब। उसके बाद दोस्तों, आपको नीम कोली के ट्यूब का जो अंदर जेल होता है, वाइट वाइट क्रीमी जेल होता है, वो सारा आपको इसमें निकाल लेना है। ये बहुत ही आसानी से निकल आएगा, बहुत ही सिंपल तरीका है। आप इसका मुंह हल्का सा कट कीजिए किसी भी चीज़ से और इसका जेल निकाल लीजिए। इसके बाद आपको तीसरी चीज़ इसमें जो लेनी है वो भी आपके ही रसोई घर में मिल जाएगी, यानी कि मौजूद होगी, वो हर किसी के घर में होती है। दोस्तों, आपको लेना है सरसों का तेल। जी हाँ दोस्तों, आपको सरसों का खाना तेल लेना है जो आप खाने में इस्तेमाल करते हैं, वो एक चम्मच के करीब आपको तेल लेना है, क्योंकि इस तेल को डाल करके हम इसका अच्छी तरह से जल्दी जल्दी से इसका पेस्ट बनाना है, यानी कि इसका गाढ़ा गाढ़ा सा पेस्ट जब हमारा तैयार हो जाएगा तो हमारा नुस्खा भी तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए, हमारा नुस्खा बिल्कुल अब रेडी है दोस्तों। आपको उसको इसका इस्तेमाल कैसे करना है अपने सफ़ेद दागों पर ध्यान से सुनिए, मैं बताने वाली हूँ। दोस्तों, आपका ये नुस्खा तो अब बिल्कुल रेडी है। आपको इसमें लेना है थोड़ी सी कॉटन और इसमें डिप करके आपके सफ़ेद दागों पर लगाना है। लेकिन लगाने से पहले आपको safed dag का जो एरिया है आपको उसको अच्छी तरह से पानी से धो लीजिए, सूखे कपड़े से यानी टॉवल से साफ़ कर लीजिए। उसके बाद ये अप्लाई कीजिए, उस पर कॉटन की मदद से रात को लगाइए और सुबह को आप नहा लीजिए। लेकिन दोस्तों, एक बात का ख़ास ख्याल रखिए, आपको साबुन का इस्तेमाल नहीं करना है। किसी भी तरीके का साबुन, फेस वॉश आपको बिल्कुल यूज़ नहीं करना है। अगर यूज़ करना है तो आप आयुर्वेदिक कोई भी साबुन ले सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा।